साथियों, आज ये निर्णे लिया गया है कि राज्यों के पास वेक्सिलेशन से जुड़ा कुछ 25 प्रतिशत काम था, उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी। ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी। इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गैडलेंज के अनुसार आवश्यक तैयारी कर लेगी। संयोग है कि दो सप्ता बार 21 जून को ही अंतरराश्य योग दिवस भी है। 21 जून सुमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मोहया कराएगी। वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरिद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी। यानि देश की किसी भी राज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा। अब तक देश के करोणों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली है। अब 18 वर्ष्टी आउड के लोग भी इसमें जूर जाएंगे। सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार की मुप्त वैक्सिन उपलब्द करवाएगी। गरीब हो निम्न मद्यमबर्ग हो मद्यमबर्ग हो या फिर उच्वर्ग। भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी। हाँ जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते हैं। प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं। उनका भी धान रखा गया। देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतिशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं ये व्यवस्ता जारी रहेगी प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीवत के उप्रान एक डोज पर अधिक्तम एक सो पचास रुप्य ही सर्विस चार्ज ले सके पिछले वर्ष जब कोरोना के सारां लोकडाउन लगाना पड़ा था तो प्रधान मंत्री गरीप कल्यान अन्य योजना के तहर आठ महिने तक अस्षी करोड से अधिक देश्वास्यों को मुप्त राशन की ववत्ता हमारे देश ने की इस वर्ष भी दूसरी वेव के खारां मई और जून के लिए भी इस योजना का विस्तार किया गया रहे सरकार ने फैसला दिया है कि प्रधान मंत्री गरीप कल्यान अन्य योजना को अब दिपावली तक आगे बढ़ाये जाएगा महामारी के इस समय में सरकार गरीप की हर जरुरत के साथ उसका साथ ही बनकर खड़ी हो यानि नवंबर तक 80 करोर से अधिक देशवासियों को हर महिने तय मात्रा में मुप्त अनाज उपलब्दक्त होगा मुप्त अनाज बनकर खड़ाये जाएगा